हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज हम बनाएंगे रमज़ान स्पेशल चिकन haleem. तो आइए फिर देखते हैं आज का Recipe. तो देखिए यहाँ पे हम दाल ले लिए हैं, दलिया ले लिए हैं, चावल लिए हैं और ये पांच मिसली दाल है, चना दाल, अरहर दाल, मूंग दाल, मसूर दाल, उड़द दाल, पांचों मिला करके हम 200 ग्राम लिए थे। और दलिया हम 100 ग्राम लिए थे और 50 ग्राम हम चावल लिए थे, जो चावल हम लोग डेली यूज करते हैं खाने में। अब हम दाल, चावल, दलिया तीनों एक कटोरा में निकाल लेंगे और अच्छा से हम 3-4 पानी से धो लेंगे दाल को। और ये दाल जो है आप मार्केट से भी ला सकते हैं या फिर घर में ला करके इसको मिला करके बना सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे हम धो रहे हैं दाल को। दाल हम धो लिए हैं। अब एक कुकर लेंगे, उसमें हम डाल देंगे। दाल को हम डाल दिए हैं। अब हम इसमें पानी डाल देंगे। हम इसमें 1 लीटर पानी डाल रहे हैं, यानी 4 कप। 1 टीस्पून हल्दी पाउडर डाल देंगे। नमक डाल दिए हम 2 टीस्पून और थोड़ी सी हम सरसों तेल डाल दिए और ढक करके हम गैस का फ्लेम हाई करके हम 1 सीटी आने तक पकाएंगे। फिर उसके बाद हम गैस का फ्लेम लो करके 10 मिनट तक इसको गलाएंगे अच्छा से दाल को। फिर उसके बाद गैस को ऑफ कर देंगे। फिर ठंडा होने के लिए हम छोड़ देंगे। और देखिए यहाँ पे हम कुछ मसाले लिए हैं। 1 टीस्पून गोटा धनिया ले लिए हैं, 10 से 15 हम काली मिर्च ले लिए हैं, 2 टुकड़ा दालचीनी का ले लिए हैं, 1 टुकड़ा जावित्री का ले लिए हैं, 1 बड़ी इलायची ले लिए हैं, 5 से 6 हम छोटी इलायची ले लिए थे, 6-7 लौंग ले लिए थे, 1 टीस्पून जीरा ले लिए थे, 1 टीस्पून सौंफ। सब कुछ हम मिला कर लेंगे एक साथ और एक मिक्सर जार में हम डाल देंगे। इसका एक पाउडर बना लेंगे। देखिए यहाँ पे हम पाउडर बना लिए हैं। अब हम इसको रख देंगे एक कटोरा में निकाल करके।
और haleem के लिए यहाँ पे हम चिकन ले लिए थे 400 ग्राम। ये बोनलेस चिकन है, बिना हड्डी का। इसको अच्छा से हम धो करके रखे हैं। और यहाँ पे हम एक कुकर ले लेंगे और गैस के ऊपर कुकर को हम बैठा दिए हैं। इसमें हम तेल डाल दिए एक कप और दो मीडियम साइज़ का प्याज डाल दिए इसमें। और प्याज को हम अच्छा से फ्राई करेंगे लाल होने तक। देखिए यहाँ पे प्याज लाल हो चुकी है। थोड़ी सी प्याज हम निकाल लेंगे, बाद में हम इस प्याज को यूज करेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे चिकन जो हम धो करके रखे थे। चिकन को हम दो मिनट तक भूनेंगे, इस चिकन का कलर चेंज होने तक। अब इसमें हम डाल देंगे दो टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और फिर से अच्छा से हम चला लेंगे। अब इसमें हम डाल दिए एक टीस्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून जीरा पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और सारे हम अच्छे से मिला लेंगे। हम चिकन को चार से पाँच मिनट तक अच्छा से भून लेंगे। और दो टीस्पून इसमें नमक डाल दिए, एक टीस्पून गरम मसाला पाउडर। और ये हम कैमरा में रिकॉर्ड करना भूल गए थे। देखिए यहाँ पे चिकन हम अच्छे से भून लिए हैं। अब हम चिकन में दो कप पानी डाल देंगे और फिर अच्छे से चिकन को चला लेंगे और ढक करके चिकन को गैस का फ्लेम हाई करके हम एक सीटी आने तक पकाएंगे। फिर गैस का फ्लेम मीडियम करके हम इसको 10 मिनट तक पकाएंगे। और देखिए यहाँ पे दाल दलिया जो है अच्छे से पक चुकी है। अब हम ढक्कन खोल देंगे और देखिए दाल कितने अच्छे से गल चुके हैं, दाल और दलिया। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी गर्म पानी, जो हम पानी पहले से ही गर्म करके रखे थे। और haleem को आपको कितना पतला रखना है, कितना गहरा रखना है, उसी हिसाब से आप पानी डालिएगा। तो देखिए यहाँ पे हम पानी डाल चुके हैं और एक दाल घुटनी से अच्छा से हम घोट लेंगे। जितना अच्छा से इसको हम घोटेंगे उतना ही अच्छा haleem बन के रेडी होगा। तो देखिए यहाँ पे हम घोट चुके हैं और ये देखिए यहाँ पे चिकन भी पूरा गल गई है।
देख सकते हैं कितना अच्छा से गल चुके हैं चिकन। अब उसी दाल घुटने से हम चिकन को भी अच्छा से घोट लेंगे। और आज हम बनाएंगे रेशेदार चिकन haleem. तो इसीलिए हम अच्छा से दाल घुटने से देखिए कितना अच्छा से हम चिकन को घोट लिए हैं और सारे चिकन के जो रेशे हैं पूरा अलग हो चुके हैं। अब हम इसमें डाल देंगे दाल और दलिया जो बना करके रखे थे। और देखिए यहाँ पे हम चिकन और दाल को अच्छा से मिला ले रहे हैं। इसी तरह से अच्छा से मिला लेंगे हम। दाल घुटनी से एक बार और घोट लेंगे इसको, ताकि चिकन और जो दाल है आपस में अच्छा से मिल जाए। अब हम गैस के ऊपर इसको बैठा देंगे और दो मिनट के लिए हम इसको पकाएंगे। और जो हम मसाला बना करके रखे थे वो डाल देंगे इसमें और अच्छा से हम चला लेंगे। देखिए यहाँ पे हम दाल घुटने से अच्छा से घोट ले रहे हैं। जितना अच्छा से घोटेंगे हम उतने ही अच्छा रेशेदार चिकन haleem बन के रेडी हो चुकी है। अब हम इसको एक कटोरा में निकाल लेंगे। और हाँ, इसको haleem और दलीम दोनों बोला जाता है। कोई इसको दलीम भी बोलते हैं, कोई haleem भी बोलते हैं। और आप लोग भी बनाइए इसी तरह haleem एंड दलीम, बहुत टेस्टी लगेगा खाने में। रमज़ान में तो बहुत अच्छा लगता है खाने में। तो देखिए यहाँ पे हम थोड़ी सी जो है ग्रेवी निकाल के रख दिए थे चिकन का, वो डाल दे रहे हैं इसमें। अब इसमें हम डाल देंगे हरा धनिया और हरी मिर्च डाल देंगे इसमें, और थोड़ी सी हम डाल देंगे फ्राई किया हुआ प्याज जो हम उठा करके रखे थे। और इसमें हम डाल देंगे बारीक कटी हुई अदरक और थोड़ी सी हम काट के नींबू रख देंगे यहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे haleem एंड दलीम बन के रेडी हो चुकी है। और आप लोग भी बनाइए इसी तरह haleem और मुझे कमेंट में बताइए आप लोगों की कैसी बनी। अगर मेरी Recipe आप लोग को अच्छी लगी हो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलती हूँ फिर अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।